Hello everyone, welcome back to my channel. I hope आप अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, तंदुरुस्त होंगे। मैं भी अच्छी हूँ, स्वस्थ हूँ, तंदुरुस्त हूँ। मेरा नाम है अंजलि और मेरे चैनल का नाम है KutchiGirlAnjali. तो आज कोई रूटीन vlog नहीं लाई हूँ। आज मैं आप लोगों के साथ जो travelvlog है वो शेयर करूँगी। तो हम लोग जो जा रहे हैं हमारे देवस्थान यानी कि सामखियाली के पास कच्छ में जो कटारिया गांव है वहाँ पर है। तो जो हम कटारिया पहुँच चुके हैं, तो मैं आप लोगों को भी दर्शन कराऊंगी। तो जहाँ हम रहते हैं वहाँ से ये बहुत ही दूर पड़ता है, तो बार-बार हम लोग यहाँ पर नहीं आ सकते हैं। तो बस पूरी फैमिली जो है आज हम आए हैं, सिर्फ मेरी देवरानी और मेरा बेटा नहीं आया है। तो बस कुछ कारण था इसीलिए वो लोग नहीं आए हैं। तो बस हम लोग चलते हैं अंदर। तो ये बहुत ही छोटा सा गांव है, तो बस यहाँ पर बहुत सारे के देवस्थान है, तो हमारा भी यहीं पर है। तो बस यहाँ पर मैंने ऐसे ही सर पर पल्लू लिया है, लेकिन हम जब हमारे देवस्थान के पास आगे जाएंगे तो मैं घूंघट जो है वो निकाल लूँगी। तो बस यहाँ पर पहुँच चुके हम, तो मैं घूंघट जो है निकाल लेती हूँ। तो यहाँ पर करेंगे दर्शन। तो यहाँ पर जो है मैंने घूंघट ले लिया है, क्योंकि हम हमारे देवस्थान के पास आते हैं तो बहुए सारी जो है हम इसी तरीके से पल्लू आगे लेकर बैठते हैं। तो बस यहाँ पर जो मेरे देवर जी वो सब लोग यहाँ पर जो पूजा कर रहे थे, तो हम बैठे थे, तो मैंने दर्शन कर लिया है। ये और दूसरे लोगों का जो है देवस्थान है, तो वो भी मैं थोड़ा सा आप लोगों को दिखा रही थी। पीछे है शिव जी का मंदिर। तो बहुत ही और प्यारा सा गांव है, बहुत ही छोटा सा गांव है। तो यहाँ पर जो हमारे देवस्थान है उसका हमारा नाम लिखा है उपाध्याय परिवार, हम ब्राह्मण है और हमारे सरनेम जो उपाध्याय है तो यहाँ पर लिखा है सुरधन दादा इस तरीके से, तो ताकि सबको पता चले ये किसके देवस्थान है। तो बस यहाँ पर और यहाँ पर प्रसाद वो भी चढ़ा दिया है, तो हम लोगों ने भी प्रसाद खाया। तो बस सब कर रहे हैं दर्शन बारी बारी। तो मैं आप लोगों को पूरा व्यू जो यहाँ का दिखा रही थी कि गांव में किस तरीके से होता है। तो बहुत ही बड़ा आप देख सकते हैं, बहुत ही बड़ी जगह है। और सामने यहाँ पर रह रहे पूजा जो यहाँ पर करते हैं डेली, क्योंकि हम लोग तो यहाँ पर आ नहीं सकते, तो यहाँ पर पुजारी जी को रखा है। तो दर्शन कर लिया है हमने। तो यहाँ पर जो है चारपाई लगाई हुई है, तो थोड़ी देर बैठे हैं। पीछे आप देख सकते हैं फैन चालू है। यहाँ पर जो गाय है वहाँ पर उसे रखते हैं तो उसको गर्मी न लगे इसलिए फैन रखा हुआ है। तो यहाँ पर गाय का चारा पड़ा है ताकि गाय को गर्मी भी न लगे, इसलिए फैन लगाया हुआ है। और यहाँ पर बन रहा है खाना। ये लोग जो चूल्हे पर ही गांव में खाना बनाते हैं, तो बस उसने जस्ट अभी रोटी बनाई है। तो मैं देख रही थी किस तरीके से वो कर रहे हैं। तो आज भी इसी तरीके से गांव में जो चूल्हे पर ही रसोई बनती है, खाना बनता है। तो हम लोग निकल चुके हैं। अचानक से जो हमारा प्रोग्राम हो चुका है कि जो kutch ka ran है वहाँ पर जो मंदिर है वच्छराज सोलंकी का, तो हम लोग जा रहे हैं वहाँ पर दर्शन करने के लिए। पहले से ऐसा कुछ हमारा डिसाइड नहीं था, अचानक से प्रोग्राम बना के चलो देखने चलते हैं, यहाँ तक आए हैं तो। तो बस रास्ते में दोपहर हो चुकी है, तो पहले सोचा खाना खा लेते हैं क्योंकि रण में वहाँ पर कुछ भी नहीं मिलेगा। तो बस हम लोग बहुत ही धूप थी तो यहाँ पर जो एसी वाला हॉल है उसके अंदर हम जा रहे हैं। इतनी धूप है कि पूछिए ही नहीं। बाहर की तरफ भी सीटिंग है लेकिन इतनी धूप है कि यहाँ पर बैठा नहीं जाएगा, तो हम लोग एसी के अंदर आ चुके हैं। तो बस वेट कर रहे हैं खाने का। तो यहाँ पर पूछ रहे हैं मुझे क्या खाना है, मैंने कहा सबका एक ही मंगवा लेते हैं। तो यहाँ पर जो है एक सलाद आ चुका है, यहाँ पर मिर्ची जो है वो सब ले रहे हैं खाने में। तो ये है मेरे देवर की बेटियाँ, ये है मेरे सासू माँ, साइड में बैठे वो मेरे ससुर जी है। तो यहाँ पर आ चुका है पापड़, तो वो सब मसाला पापड़ हम लोग खा रहे हैं। बहुत भूख लगी थी तो जो आ रहा था वो हम खाए ही जा रहे थे। तो बस यहाँ पर पहले मैंने पी है छाछ, गुजराती को छाछ के बिना तो खाना हजम ही नहीं होता है। तो हमें खाने में एक रोटी कम होगी तो चलेगी, लेकिन छाछ तो चाहिए ही चाहिए। तो यहाँ पर सब्जी भी आ चुकी है, काजू करी एंड पनीर भुर्जी एंड पराठा, फिर दाल फ्राई। तो बस खाना खा रहे थे। तो आज मेरी पूरी फैमिली साथ है। तो आप लोग मुझे बोलते थे कि आप अपने हस्बैंड का चेहरा क्यों हाइड रखते हो, ऐसा कुछ भी नहीं है। तो आज मैं आपको सबसे मिलवाती हूँ। तो ये मेरे दोनों देवर की बेटियाँ हैं, ये मेरे सास ससुर है। तो यहाँ पर हम एक साइड बैठे, वैसे तो पूरी जगह थी लेकिन पूरी फैमिली साथ बैठकर खाना खाने का मज़ा ही कुछ और है। तो यहाँ पर साइड में जो मेरे देवर, मेरी देवरानी वो सब बैठे, तो वो भी मैं आपको मिलवाती हूँ सामने की तरफ। तो वो बीच में बैठे वो मेरे हस्बैंड है और दोनों जो साइड में बैठे वो मेरे देवर है। उस साइड बैठे वो बड़े देवर है और इस साइड बैठे वो छोटे देवर है। मेरे जो मेरी देवरानी के पास बैठे वो। तो यहाँ पर जो दाल चावल भी आ चुके हैं तो वो भी हमने खा लिया है, खाना हमने खा लिया है।
तो
तो बस अब हम जाएंगे मंदिर दर्शन करने के लिए, क्योंकि बीच में आगे जो रण आएगा वहाँ पर तो हमें पानी भी नहीं मिलेगा। तो हमने यहाँ पर खाना खा लिया है। तो यहाँ पर ये जो पिपरमेंट आप देख सकते हैं, कैंडी किस किस को अपना बचपन याद आ गया। तो थोड़ा सा कैंडी को मैं हाथ में लेकर देख रही थी क्योंकि मुझे बहुत ही याद आ रही थी बचपन की, तो बस ऐसे ही देख रही थी। तो यहाँ पर इतनी सारी धूल जो इस तरीके से उड़ रही थी, तो मेरे देवरानी की बेटी ने जो शूट कर लिया। हिंदी में शायद से भवंडर बोलते हैं, क्या बोलते हैं, हमारे गुजराती में तो बोलते हैं कि वंटोड़ी हो। तो कुछ कुछ मैं वर्ड्स जो कंफ्यूज हो जाती हूँ। तो बस पूरे ऊपर की तरफ जा रहा था इस तरीके से। तो यहाँ पर जो है मुझे दिख गया था गोगल्स, तो मुझे बहुत ही शौक है, तो मैं अलग अलग ट्राई कर रही थी कि कोई मुझे पसंद आ जाए तो मैं ख़रीद लूँ। तो यहाँ पर जो होटल में ये सब सारी चीज़ें थी तो मैं अलग अलग ट्राई कर रही थी। अब मुझे हंसी भी आ रही है। तो बस कुछ मुझे पसंद नहीं आया। तो अब चलते हैं, सब बुला रहे थे कि चलो शॉपिंग करने नहीं आए हैं, अभी हमें बहुत दूर आगे जाना है। तो यहाँ पर बहुत सारे अच्छे अच्छे फूल थे, तो वो मैं सबको बोल रही थी कि कितने अच्छे अच्छे फूल आए हैं। तो बस अभी चलते हैं क्योंकि बहुत ही आगे जाना है।
हमारे यहाँ पर जो बारिश हुई थी तो यहाँ पर बहुत सारा पानी भरा हुआ था, इतना डर लग रहा था कि गाड़ी निकाली तो, तो हम एंटर हो चुके हैं रण के अंदर। तो आपको दूर दूर तक कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा है, सिर्फ रेत रेत ही दिखाई दे रही है। तो यहाँ पर जो गाड़ी के निशान है उसके ऊपर ही गाड़ी चलानी है, वरना तो फिर आप ढूंढते रह जाओगे लेकिन आपको रास्ता मिलेगा ही नहीं। तो बस हम लोग एंजॉय कर रहे थे, बातें कर रहे थे। तो पूरा जो है रण रण है, तो ये कच्छ का जो है नाना रण है। तो यहाँ पर हम लोग आए हुए वच्छराज सोलंकी के दर्शन करने के लिए, लेकिन हम लोग जो है रास्ता भटक गए थे तो गाड़ी यहाँ पर रख दी है, लेकिन कोई भी हमें दिखाई नहीं दे रहा है। तो जैसे तैसे एक बाइक वाला आ रहा था, उससे हमने रास्ता पूछा, लेकिन क्योंकि यहाँ पर दूर दूर तक आपको कोई भी सामने आएगा ही नहीं, कोई कोई ही यहाँ पर आता है, तो अकेले तो बिल्कुल भी आप आए नहीं, यहाँ पर ग्रुप हो तो ही आए, क्योंकि यहाँ पर जो को दूर दूर तक आपको कोई भी सामने आएगा नहीं।
ये है हमारा kutch ka ran. अगर यहाँ पर खो गए तो पूरी रात घूमते रहोगे, लेकिन फिर भी आपको रास्ता नहीं मिलेगा। हम भी भटक गए, यहाँ पर पूछ रहे रास्ता, गाड़ी खड़ी कर कर रास्ता भटक चुके हैं।
आज हम वेणु दादा आए हुए हैं और ये पूरा रण है और किसी भी इंसान आदमी दिखाई नहीं दे रहा है और हमारा फैमिली आज वेणु वच्छराज जा रहा है, तो हम लोग यहाँ रण में भटक चुके हैं और ये ये
तो रास्ता हम भटक चुके हैं, रास्ता मिल नहीं रहा है। तो ये भैया लोग को हम पूछ रहे हैं कि रास्ता कहाँ जा रहा है। तो बस
और कहाँ से आ रहे हैं और कहाँ जाएंगे वो सब कुछ मालूम कर रहे हैं अभी। और फिर इधर से वेणु दादा के मंदिर के दर्शन करके फिर बाद में हम वच्छराज सोलंकी जाएंगे। ठीक है, धन्यवाद।
आपको, हाँ, आपको भी वहाँ पर दिखाएंगे, मंदिर के दर्शन कराएंगे।
तो ये जो बोल रहे थे ये मेरे छोटे देवर थे। तो यहाँ पर बस हम वेणु दादा पहुँच चुके हैं। तो ये आप देख सकते हैं सामने लिखा हुआ है मेणक बेट। तो यहाँ पर हम दर्शन करने के बाद जाएंगे वच्छराज सोलंकी। तो ये मेरी देवरानी है जो हाय बोल रही है। तो यहाँ पर लिखा हुआ मेणक बेट वर्णेश्वर धाम। तो यहाँ पर आ चुके हम दर्शन करने के लिए। तो बहुत ही पंछियों की आवाज़ आ रही है, तो ये मैंने हाइड नहीं किया है क्योंकि पंछियों की आवाज़ सुनकर मन को इतनी शांति मिल रही थी, सुकून मिल रहा था, तो मैंने ऐसे ही रख दिया है। तो यहाँ पर हम कर रहे हैं दर्शन, आप लोग भी दर्शन कर लीजिए। तो यहाँ पर है शिव जी का मंदिर, तो यहाँ पर भी हम दर्शन कर लेते हैं। तो शिव जी के दर्शन आप लोग भी कर लीजिए। तो यहाँ पर जो हमारे गुजराती में बोलते हैं कि धूणा है, लेकिन यहाँ पर साफ लिखा है कि अंदर जाने का मना है। तो आ ધૂણાની અંદર બહેનોએ જવાની મનાઈ છે, तो हम लोग उस यहाँ पर नहीं गए। इसका मतलब है कि लेडीज़ को अंदर नहीं जाना है। तो यहाँ पर जो देख सकते बहुत ही बड़ी जगह है। तो यहाँ पर हम लोग उसे पूछ रहे थे कि रास्ता किस तरीके से है, क्योंकि हम भी यहाँ पर पहली बार आए हैं तो बिल्कुल भी कुछ भी रण में दिखाई नहीं दे रहा है, क्योंकि दूर दूर तक कोई सामने ही नहीं आ रहा है कि किसी से रास्ता पूछ। तो यहाँ पर भी बहुत सारे पंछियों की आवाज़ आ रही थी, तो इतना अच्छा लग रहा था, तो मैंने ऐसे ही रख। तो बस वो भैया लोग से पूछ रहे थे कि किस तरीके से जाए, तो वो लोग हमें बोल रहे थे कि जल्दी से जाइए क्योंकि अंधेरा बहुत ही हो जाएगा और यहाँ पर बारिश का कुछ ठिकाना नहीं है, फिर रास्ता जो रण के अंदर गाड़ी चलती नहीं है। और यहाँ पर मंदिर की हिस्ट्री कुछ लिखी हुई है, तो मैंने थोड़ा सा शूट कर लिया ताकि सबको जो गुजराती पढ़ सके वो पढ़ ले। तो बस हम निकल चुके हैं वच्छराज सोलंकी के दर्शन करने के लिए। तो हम लोग जैसे तैसे यहाँ पर पहुँच ही गए हैं। तो यहाँ पर एंटर होते ही इस तरीके से छोटी छोटी दुकानें हैं, बहुत सारा यहाँ पर मैदान है बड़ा सा। तो इसी तरीके से छोटी छोटी दुकानें लगाई हुई है, प्रसाद वो सब सारी चीज़ें। और यहाँ पर ये मेरे देवर की बेटियाँ हैं दोनों। तो बस अब चलते हैं अंदर। आज कुछ भव्य संतवाणी का प्रोग्राम था इस दिन, इसीलिए ये सारा जो बंधा हुआ है, लेकिन बारिश की वजह से प्रोग्राम कैंसिल हो गया है। तो यहाँ पर जो आप लोग भी कर लीजिए दर्शन। अंदर की तरफ नया मंदिर बन रहा है, तो ये जो मंदिर है फिलहाल के लिए यहाँ पर रखा हुआ है। तो आप लोग भी दर्शन कर लीजिए। वच्छराज सोलंकी के बहुत बड़ी इसकी हिस्ट्री है, लेकिन मैं पूरी आप लोगों को नहीं सुनाऊंगी क्योंकि ये वीडियो बहुत ही कम हो जाएगा। उसकी उतनी बड़ी हिस्ट्री है, कुछ ऐसा है कि वो गाय को बचाते बचाते शहीद हो गए हैं। जब वो गाय को बचाने के लिए गए थे तब उसका जो धड़ से सर अलग कर दिया था, लेकिन फिर भी 18 किलोमीटर तक वो लड़ते लड़ते जो सबको उसने मारा, फिर गाय को बचाया। कुछ इस तरीके से हिस्ट्री है, तो मैं पूरी आप लोगों के साथ शेयर नहीं कर सकती क्योंकि बहुत ही बड़ी हिस्ट्री है, ये पूरा वीडियो ही कम पड़ जाएगा। तो यहाँ पर सामने की तरफ जो नया मंदिर बन रहा है और यहाँ पर जो पेड़ है वो भी आप देख सकते हैं। बहुत सारे जो लोग हैं यहाँ पर मन्नत मानते हैं, तो सबको जो किसी को संतान प्राप्ति नहीं होती है तो आप देख सकते हैं कितनी सारे जो फोटोस यहाँ पर टांगी हुई है, तो सबको यहाँ से मन्नत लगाकर यहाँ पर संतान की प्राप्ति हुई है। तो यहाँ पर सारी इसी तरीके से उसने सबकी फोटो लगाई हुई है। तो इस साइड भी बहुत सारी फोटोस है, तो बहुत ही यहाँ पर जो उसके पर्चे है। तो आप अगर दर्शन करना चाहते हैं तो एक अच्छा गुजरात का जो नाना रण है वहाँ पर जो वच्छराज सोलंकी का ये मंदिर है। तो यहाँ पर जो ये नया मंदिर बन रहा है तो यहाँ से बंद है, तो मैं आपको अंदर थोड़ा सा जो जूम कर कर दिखाती हूँ। मेन मंदिर यहाँ पर ही है, तो अभी मंदिर का काम चालू इसीलिए आगे की तरफ रखा है। तो आप लोग भी दर्शन कर लीजिए। तो मैंने दर्शन कर लिया है। तो बस अभी यहाँ पर मैं पूरा जो शूट कर रही थी ताकि मैं आप लोगों को दिखा पाऊँ अच्छे से। तो भाई चलते हैं आगे। यहाँ पर बहुत सारे पक्षियों के लिए इस तरीके से टांग रखे हैं क्योंकि मुझे बहुत ही पसंद है, जो मुझे पहले से फॉलो करते उसे पता है।
तो यहाँ पर हम आ चुके हैं, यहाँ पर जो गाय है वेगड़ उसकी समाधि है, तो हम लोग दर्शन कर लेते हैं। यहाँ पर आप भी कर लीजिए। तो यहाँ पर अगर आप भी आना चाहते हैं तो ज़रूर आ सकते हैं। यहाँ पर रहने की भी सुविधा है, खाने की सब सुविधा है। तो यहाँ पर बाहर की तरफ लिखा है, आप देख सकते हैं वेगड़ गाय की समाधि, यहाँ पर गुजराती में लिखा हुआ है। तो ये सारा काम अभी बन रहा है और भी सुविधा हो रही है। तो अगर आप आना चाहते हैं तो ज़रूर आ सकते हैं। और ये है ढोली की समाधि, तो यहाँ पर भी हम दर्शन कर लेते हैं। सामने की तरफ आप देख सकते हैं ये है भोजनालय। अगर आप दूर से आते हैं तो वो भी कोई चिंता नहीं है। तो यहाँ पर ये है घोड़े की समाधि। तो यहाँ पर जब आरती होती थी पहले, ये घोड़ा डेली आरती के टाइम यहाँ पर आता ही था। तो मैं आपको एक झलक दिखाऊंगी। फिलहाल तो अभी ये घोड़ा नहीं रहा इस दुनिया में। तो हम लोग यहाँ पर आ चुके हैं ऑफिस में, क्योंकि बहुत ही यहाँ पर दान पुण्य सब करते हैं गाय के लिए, तो हमें भी थोड़ा सा योगदान देना चाहिए, भले ही जितना हमसे हो पाए उतना करना चाहिए। तो यहाँ पर मैं आप लोगों को दिखा रही थी कि बहुत सारी यहाँ पर भी इसी तरीके से बना कर रखे हैं पक्षियों के लिए। तो ये मुझे बहुत ही पसंद आता है। यहाँ पर भी वच्छराज सोलंकी की जो आप देख सकते हैं कुछ हिस्ट्री लिखी हुई है, कुछ सूचना लिखी हुई है। तो यहाँ पर मैंने थोड़ा सा ऐड कर दिया है ताकि किसी को आना हो तो वो पढ़कर आ सके। तो यहाँ पर शाम की हो रही है आरती। तो जो घोड़े की मैं बात कर रही थी वो डेली यहाँ पर जो शाम की आरती होती थी तब यहाँ पर वो घोड़ा आता था, लेकिन अब वो घोड़ा इस दुनिया में नहीं है। तो मैं थोड़ी सी क्लिप जो आपको ऐड कर दूंगी ताकि आप देख सके किस तरीके से वो घोड़ा जो आरती में आता था।
વાછરો વારે રે ધ્રુજા બાદળ દુશ્મનના માર.
तो ये घोड़ा देखा ना आपने, जो पहले इसी तरीके से रोज़ डेली आरती में आता ही था। तो बस यहाँ पर मैंने थोड़ा सोचा कि मैं आप लोगों को साथ शेयर करती हूँ, दिखाती हूँ। तो ये पहले का है, अभी का नहीं है, क्योंकि फ़िलहाल अब ये घोड़ा इस दुनिया में नहीं है। तो यहाँ पर हो रही आरती, तो हमने सोचा इतनी दूर से हम आए तो आरती के दर्शन कर कर ही जाते हैं। तो आरती के टाइम पर यहाँ पर बंदर भी आ चुका था, ऊपर बैठा था, तो मैंने थोड़ा सा शूट कर लिया। अब हम जा रहे वापस।
નમઃ પાર્વતી પતે.
हर हर महादेव।
तो बस महादेव की जय बोलकर हम लोग निकल चुके हैं। तो हम काफ़ी रास्ता पचास साठ किलोमीटर का पार कर कर फिर हमें बाहर की तरफ निकले हैं। तो हमने साठ किलोमीटर जितना फेरा काटा है। तो यहाँ पर सबको पीनी थी चाय, तो थोड़ी देर के लिए गाड़ी रोकी है, क्योंकि हम दिन में भी रास्ता रण में भटक चुके थे। तो इससे अच्छा हमने सोचा कि भले ही हमें फेरा पड़े, लेकिन रात के समय रण में जाना हमने अच्छा नहीं समझा, ठीक नहीं समझा। तो हम साठ किलोमीटर का फेरा खा कर आए हैं। यहाँ पर हड़वद धांगध्रा होकर आए हैं, zinzuwada से हम निकले थे, तो बस वहीं से निकले और रात के बज गए हैं ग्यारह। तो बस हल्का फुल्का कुछ यहाँ पर खाते हैं, नाश्ता वगैरह करते हैं। सबको ज़्यादा भूख नहीं थी बैठे बैठे, तो बस नाश्ता जैसा कुछ करेंगे। तो हमारे लिए मैगी का ऑर्डर दिया है हमने।
यहाँ पर बैठे हैं, थोड़ा सा नाश्ता करेंगे। रात के बजे कितने बजे? ग्यारह, ग्यारह बज चुके हैं। थोड़ा सा नाश्ता करेंगे, घर पहुंचेंगे तो दो बज जाएंगे। हैं?
हाँ?
हाँ। दो बज जाएंगे।
हाँ, चाय तो पहले कचौड़ी दे दो,
क्या खाएंगे? मैगी मंगाई है हमने, मैगी।
फिर बाद में चाय।
तो हम लोग पहुँचे हैं मालिया। तो हमें घर पहुँचते पहुँचते अभी भी रात के दो बज जाएंगे। तो थोड़ा सा सोचा नाश्ता कर लेते हैं।
तो बस नाश्ता कर लिया है, अब जा रहे हैं। तो वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। आप लोगों को ये व्लॉग अच्छा लगा हो तो ज़रूर चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। मिलते हैं दूसरे वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। बैठ जाती हूँ कार में, बाय।